नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है एक बार फिर से Jobs Today में। दोस्तों आज हम लोग बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो देखने वाले हैं जो कि महत्वपूर्ण नियुक्तियां हैं 2020 की। ये दोस्तों करंट अफेयर की वीडियो है। आप दोस्तों अगर किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम का तैयारी कर रहे हैं, अगर उसका एग्ज़ाम देने वाले हैं, तो दोस्तों मैं आपको बता दूं ये वीडियो आप लोग के लिए एक से दो नंबर बहुत ही हेल्पफुल होने वाली है, क्योंकि इससे किसी न किसी एग्ज़ाम में क्वेश्चन पूछी ही जाती है। आप चाहे वो Railway के ले लो, SSC ले लो, या किसी और भी अन्य स्टेट लेवल पे या सेंट्रल लेवल पे जो एग्ज़ाम होती है उसको देखें, या आप जो है अभी बिहार विधान परिषद में देने वाले हो इंटरव्यू तो उसमें देखें, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इससे क्वेश्चन आपकी एक नंबर या दो नंबर की आती ही है। तो प्लीज़ ये पहली वीडियो है, आप लोग देखिए पूरा और फिर नेक्स्ट डे हम आपको इसकी पूरी जानकारी देंगे। तो दोस्तों आज का सबसे पहला जो क्वेश्चन है कि भारत के नए नियंत्रक और महालेखा परीक्षक यानी कि सीएजी किसे नियुक्त किया गया है। जी हाँ दोस्तों, आपको बताना, मैं क्वेश्चन दो बार रिपीट करूंगा, आप लोग ध्यान रखिएगा। और आप सभी को दो से तीन सेकंड का यहाँ पे समय दिया जाएगा, उसमें आपको याद भी करना है और साथ में अगर आपको आता है तो आप इसका जवाब भी दे सकते हैं। साथ में अगर आपको याद है तो आपकी रिवीजन भी यहाँ पे हो जाएगी, ठीक है। तो भारत के नए नियंत्रक और महा परीक्षक जो है, महालेखा परीक्षक यानी सीएजी जो है किसे नियुक्त किया गया है, तो ये बताना है आपको। तो इसकी राइट आंसर हो जाएगी दोस्तों यहाँ पे गिरीश चंद्र मुर्मू, ठीक है। और ये जो अपने सीरीज़ के यानी कि एक इनका जो है क्रम जो चलता है पहला दूसरा, तो ये जो अपने सीरीज़ के वह चौदहवें हैं, ये भी ध्यान रखिएगा क्योंकि बहुत बार जो है क्वेश्चन इस तरह की पूछी गई है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का नया निजी सचिव यानी कि प्राइवेट सिक्योरिटी जो है वह किसे नियुक्त किया गया है, तो जल्दी से बता दीजिए कौन है, इसकी राइट आंसर हो जाएगी। तो इसकी दोस्तों सही आंसर जो हो जाएगी वह हो जाएगी हार्दिक सतीश चंद्र, ठीक है। हार्दिक सतीश चंद्र जो है वह प्रधानमंत्री के जो है नए निजी सचिव के रूप में नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे है दोस्तों कि चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ जो है वह किसे नियुक्त किया गया है, यानी कि सीडीएस, पहला जो है भारत का सीडीएस किसे नियुक्त किया गया है। तो आप लोग इस क्वेश्चन को बहुत ही इंपॉर्टेंट लीजिए क्योंकि ये जो है पहला है भारत में जो सीडीएस की नियुक्ति की गई है, तो इसकी सही आंसर हो जाएगी बिपिन रावत, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। वैसे आप जो है यहाँ पे पिक्चर देख सकते हैं, उसमें भी आपको पहचान में आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि भारत के पहले लोकपाल कौन है, ठीक है। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि भारत में पहला जो है यहाँ पे लोकपाल की नियुक्ति की गई है, तो आपको बताना भारत के पहले लोकपाल कौन नियुक्त किए गए हैं या कौन बने हैं, इस तरह के क्वेश्चन आपको आ सकते हैं, ठीक है। तो इसकी सही आंसर जो हो जाएगी वह हो जाएगी पिनाकी चंद्र घोष, ठीक है। बहुत ही इंपॉर्टेंट दोस्तों क्वेश्चन है और जितने भी क्वेश्चन है आप नोट करते चलिए और इसे चाहे तो आप जो है स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे देखते हैं कि भारत के केंद्रीय सतर्कता आयुक्त सीबीसी किसे नियुक्त किया गया है? जी हाँ दोस्तों, सतर्कता आयुक्त जो है भारत के वह किसे नियुक्त किया गया है ये आपको बताना है। तो इसकी जो है वह सही आंसर हो जाएगी संजय कोठारी। ठीक है, संजय कोठारी को भारत के केंद्रीय सतर्कता आयुक्त के रूप में जो है नियुक्त किया गया है। ठीक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन है कि भारत के मुख्य सूचना आयुक्त यानी कि सी आई सी कौन है? आप इसका फुल फॉर्म भी आप देख सकते हैं। ठीक है, और साथ में आप इसे जो है याद करते चलें। भारत के मुख्य सूचना आयुक्त जो है वह किसे नियुक्त किया गया है? तो इसकी जो है सही आंसर यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं बिमल जुल्का। ठीक है, बिमल जुल्का को जो है वह सी आई सी के जो है को जो है भारत के मुख्य सूचना आयुक्त के रूप में नियुक्त किया गया है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे देख लेते हैं कि सातवें वेतन आयोग के अध्यक्ष कौन हैं? जी हाँ दोस्तों, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। सातवें वेतन आयोग के जो है अध्यक्ष कौन है? तो ये आप एक क्रम है, इसे याद भी रखिए और इसकी जो है सही आंसर हो जाएगी अशोक कुमार माथुर को। वैसे आप ए के माथुर के नाम से भी जान सकते हैं, क्योंकि बहुत बार जो है वह एग्ज़ाम में ए के माथुर के नाम से ही ऑप्शन दिया रहता है या कहीं फुल नेम रहता है अशोक कुमार माथुर। ठीक है, तो ये जरूर ध्यान रखिएगा, सातवें वेतन आयोग के अध्यक्ष अशोक कुमार माथुर हैं। ठीक है, नेक्स्ट जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन है? ठीक है, यहाँ पे जो वित्त आयोग का नाम पूछा गया अध्यक्ष का, जो कि अपने क्रम के पंद्रहवें हैं। ठीक है, पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन है? तो इसकी सही आंसर हो जाएगी नंद किशोर सिंह, जिसे हम शॉर्ट फॉर्म में एन के सिंह भी कहते हैं। ठीक है, नंद किशोर सिंह पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष हैं। और साथ में जो यहाँ पे क्वेश्चन है कि चौदहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन है, क्योंकि क्रम जो है एक नीचे और ऊपर पूछ लिया जाता है, इसलिए मैं इंक्लूड कर रहा हूँ इस सभी को। ठीक है, तो ऐसा भी कभी पूछा जा सकता है कि चौदहवें वित्त आयोग के जो है अध्यक्ष कौन है, तो इसकी सही आंसर हो जाएगी why we Reddy. ठीक है, ध्यान रखिएगा दोस्तों, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे है, महिला आयोग यानी कि नेशनल कमीशन फॉर वुमेन के अध्यक्ष कौन है? ठीक है, महिला आयोग के जो है वह अध्यक्ष कौन है आपको बताना है। तो यहाँ पे आपको मैं बता दूँ इसकी सही आंसर हो जाएगी रेखा शर्मा। ठीक है, ये जो है भारत के महिला आयोग के अध्यक्ष हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग यानी एन एच आर सी के अध्यक्ष कौन है? आप जो है इसकी फुल फॉर्म भी देख सकते हैं, कई बार क्वेश्चन जो है वह पूछी जाती है। ठीक है, तो एन एच आर सी के जो है वह अध्यक्ष कौन है? तो इसकी सही आंसर हो जाएगी एच एल दत्तू। ठीक है, राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं कि भारत के रक्षा सचिव कौन है? तो भारत के रक्षा सचिव कौन है दोस्तों, आपको ये बताना है।
तो इसकी सही आंसर हो जाएगी अजय कुमार, ठीक है। अजय कुमार कौन बने हैं? वह है भारत के रक्षा सचिव। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि भारत के कैबिनेट सचिव का नाम क्या है? जी हाँ दोस्तों, आपको बताना है भारत के जो है वह कैबिनेट सचिव का नाम क्या है। ये कई बार जो है अलग-अलग एग्जामों में क्वेश्चन आई है, इसीलिए बहुत इंपॉर्टेंट होती है ये, हाँ, एग्ज़ाम को देखते हुए। दोस्तों राजीव गौबा जो है वह भारत के कैबिनेट सचिव हैं, ठीक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है दोस्तों कि भारत के वित्त सचिव कौन है, यानी कि फाइनेंस सेक्रेटरी, ठीक है, भारत के वित्त सचिव कौन है? तो इसकी सही आंसर हो जाएगी दोस्तों जो अजय भूषण पांडे है, ठीक है। कौन है दोस्तों? अजय भूषण पांडे जो भारत के वित्त सचिव हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन है दोस्तों यहाँ पे कि भारत के राजस्व सचिव कौन है? भारत के जो है वह रेवेन्यू सेक्रेटरी जो है वह कौन है? तो ये भी ध्यान रखिएगा, ये भी जो है वह सेम ही है, यानी कि अजय भूषण पांडे, दोनों एक ही है, ठीक है। ध्यान रखिए, अलग-अलग क्वेश्चन पूछा जा सकता है, कंफ्यूज मत होइएगा, ठीक है। मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ, भारत के वित्त सचिव यानी कि फाइनेंस सेक्रेटरी जो है वह अजय जो भूषण पांडे हैं, ठीक है। अ, अजय भूषण पांडे रेवेन्यू सिक्योरिटी के भी जो है वह सचिव हैं, ये भी ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि भारत के विदेश सचिव कौन है? जी हाँ दोस्तों, आपको बताना है भारत के विदेश सचिव कौन है। तो इसकी सही आंसर हो जाएगी हर्षवर्धन श्रृंगला, ठीक है, हर्षवर्धन श्रृंगला, ध्यान रखिएगा, भारत के विदेश सचिव हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे देख लेते हैं, भारत के गृह सचिव कौन है? आप लोग को याद होना चाहिए भारत के गृह सचिव कौन है। तो इसकी सही आंसर हो जाएगी अजय भल्ला जो है वह भारत के गृह सचिव हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं कि राष्ट्रपति जो रामनाथ कोविंद है उनका निजी सचिव जो है यानी कि प्राइवेट सेक्रेटरी किसे नियुक्त किया गया है? तो ये आप लोग को ध्यान में रखना चाहिए। और इसकी सही आंसर जो हो जाएगी वह हाँ, पी प्रवीण सिद्धार्थ, ठीक है। और दोस्तों इन्हें जो है यानी कि पी प्रवीण सिद्धार्थ को जो है वह अगस्त 2020 में जो है वह नियुक्त किया गया था, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत के सॉलिसिटर जनरल कौन है? दोस्तों भारत के सॉलिसिटर जनरल जो है वह कौन है आपको बताना है। तो यहाँ पे देख सकते हैं तुषार मेहता जो है वह सॉलिसिटर जनरल है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत के महान्यायवादी कौन है, ठीक है, यानी कि अटर्नी जनरल। एक सॉलिसिटर जनरल होता है, एक अटर्नी जनरल होता है, ध्यान रखिएगा। तो आपको बताना है भारत के जो है वह अटर्नी जनरल कौन है, तो के के वेणुगोपाल, ठीक है, कंफ्यूज मत होइएगा, एक सॉलिसिटर जनरल एक अटर्नी जनरल, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे देखते हैं कि भारत के लेखा महानियंत्रक यानी सीजीए कौन है, किसे नियुक्त किया गया है, ठीक है, तो ये आपको बताना है। तो यहाँ पे देख सकते हैं इसकी सही आंसर हो जाएगी रोमा रॉय बर्मन, ठीक है, सॉरी यहाँ पे जो है सोमा रॉय बर्मन जो है वह भारत के सीजीए नियुक्त किए गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों यहाँ पे कि भारत के मुख्य आर्थिक सलाहकार यानी कि चीफ इकोनॉमिक्स एडवाइज़र किसे नियुक्त किया गया है? जी हाँ दोस्तों, तो इसकी सही आंसर हो जाएगी कृष्णमूर्ति सुब्रमण्यम। कौन है दोस्तों? कृष्णमूर्ति सुब्रमण्यम, जो भारत के मुख्य आर्थिक सलाहकार नियुक्त किए गए हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। भारत के राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार यानी कि नेशनल सिक्योरिटी जो है वह किसे नियुक्त किया गया है? ठीक है, तो इससे पहले आपने जो यहाँ पे देखा था भारत के रक्षा सचिव कौन नियुक्त किए गए हैं, तो उसको मैंने आपको बताया अजय कुमार जी हैं, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट जो इसमें कंफ्यूज हो जाते हैं कि यहाँ पे जो बताया गया भारत के रक्षा सचिव और रक्षा जो है वह राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार, तो ठीक है, तो ये ध्यान रखिएगा, इसकी सही आंसर हो जाएगी यहाँ पे जो है वह अजीत डोभाल। ठीक है, तो ये जरूर ध्यान में रखिएगा, कौन है भारत के राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार अजीत डोभाल, ध्यान रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये बहुत ही प्रचलित भी रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि भारत के मुख्य न्यायाधीश कौन है? तो आप लोग को पता होगा जस्टिस अरविंद बोबडे जो है वह सैंतालीसवें भारत के जो मुख्य न्यायाधीश हैं। क्रम भी आप याद रखें, बहुत बार पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, भारत के मुख्य सूचना आयुक्त कौन है? जी हाँ दोस्तों, भारत के मुख्य सूचना आयुक्त कौन है? तो सुनील अरोड़ा, जो कि तेईसवें हैं और इसका शॉर्ट फॉर्म होता है सीईसी। ठीक है, आप चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं कि भारत के चुनाव आयुक्त कौन है। ठीक है, यहाँ पे जो है मुख्य चुनाव आयुक्त मैंने आपको बताया था और यहाँ पे है कि भारत के चुनाव आयुक्त कौन है, तो राजीव कुमार जी जो है वह चुनाव आयुक्त हैं, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट है सीबीआई के डायरेक्टर कौन है। ठीक है, तो इसकी सही आंसर जो हो जाएगी ऋषि कुमार शुक्ला। ठीक है, सीबीआई के डायरेक्टर कौन है? ऋषि कुमार शुक्ला। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों यहाँ पे कि यूपीएससी के नए अध्यक्ष कौन है? जी हाँ दोस्तों, बहुत ही ध्यान देने वाली क्वेश्चन है। प्रदीप कुमार जो है वह जोशी, जो यूपीएससी के जो है वह नए अध्यक्ष नियुक्त किए गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि भारतीय BANK संघ के जो है अध्यक्ष कौन है? ठीक है, यानी कि यहाँ पे जो है वह भारतीय BANK संघ के अध्यक्ष हो जाएंगे सुनील मेहता। ठीक है, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है सेबी के अध्यक्ष कौन है? ठीक है, तो ये भी ध्यान रखिएगा, इसकी सही आंसर हो जाएगी अजय त्यागी। ठीक है, अजय त्यागी सेबी के अध्यक्ष हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, एनएसई के जो है अध्यक्ष कौन है? तो इसकी सही आंसर हो जाएगी गिरीश चंद्र चतुर्वेदी। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, आरबीआई के जो है वह गवर्नर कौन है? आरबीआई जो है के गवर्नर कौन है? तो शक्तिकांत दास हैं, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आरबीआई के जो है वह डिप्यूटी गवर्नर कौन है? ठीक है दोस्तों, इसकी सही आंसर हो जाएगी माइकल देवव्रत पात्रा। ठीक है, माइकल देवव्रत पात्रा।
ये जो है वह डिप्टी गवर्नर है आरबीआई के। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, एडीबी के जो है वह नए उपाध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? यानी कि एशियाई विकास BANK के जो है वह अपना नया उपाध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? तो इसकी सही आंसर हो जाएगी अशोक लवासा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, भारतीय विमानपत्तन प्राधिकरण यानी कि डबल ए आई के जो है अध्यक्ष कौन बने हैं? तो ये आपको बताना है। सही आंसर हो जाएगी अरविंद्र सिंह। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, फिक्की के अध्यक्ष कौन है? ठीक है, फिक्की के अध्यक्ष कौन है ये आपको बताना है। सही आंसर हो जाएगी संगीता रेड्डी। ध्यान रखिएगा दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एलआईसी के अध्यक्ष कौन है? जी हाँ दोस्तों, एलआईसी के अध्यक्ष कौन है? तो इसकी सही आंसर हो जाएगी एम आर कुमार। ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, इसरो के अध्यक्ष कौन है? जी हाँ दोस्तों, के सिवान जो है इसरो के अध्यक्ष हो गए और इसका ये बार पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डीआरडीओ के अध्यक्ष कौन है दोस्तों? तो जी सतीश रेड्डी जो है वह डीआरडीओ के जो है अध्यक्ष हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, टीआरएआई के अध्यक्ष कौन है? तो आपको बताना है। सही आंसर हो जाएगी राम सेवक शर्मा। जी हाँ दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, यूआईडीएआई का यानी कि उदय का जो है वह अध्यक्ष कौन है? दोस्तों ध्यान रखिएगा, जो सीईओ यहाँ पे पूछा गया था, ठीक है, थोड़ी सी मिसप्रिंट हो चुकी है, आप यहाँ पे मैनेज कीजिए, ठीक है। यहाँ पे जो है उदय का जो है सीईओ किसे नियुक्त किया गया है? तो इसकी सही आंसर हो जाएगी पंकज कुमार। और ये जो है यूआईडीएआई, ये आधार कार्ड जो बनाती है संस्था, उसका ये जो है नाम है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एनएचएआई यानी कि भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण के जो है प्रमुख कौन है, ये आपको बताना है। इसकी सही आंसर हो जाएगी सुखबीर सिंह सिंधु, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, नीति आयोग के जो है अध्यक्ष कौन है? दोस्तों नीति आयोग के जो है वह अध्यक्ष जो है वह देश के प्रधानमंत्री होते हैं, तो वर्तमान में अभी जो है श्री नरेंद्र मोदी हैं, तो अभी जो है नीति आयोग के अध्यक्ष श्री नरेंद्र मोदी होंगे, ठीक है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है दोस्तों कि नीति आयोग के उपाध्यक्ष कौन है? ठीक है दोस्तों, नीति आयोग के जो है उपाध्यक्ष कौन है? तो इसकी सही आंसर हो जाएगी राजीव कुमार, ठीक है, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट है, नीति आयोग के सीईओ कौन है? तो इसकी सही आंसर हो जाएगी अमिताभ कांत। नेक्स्ट, बीसीसीआई के अध्यक्ष कौन है? जी हाँ दोस्तों, आपको बताना है बीसीसीआई के जो है वह अध्यक्ष कौन है, तो इसकी सही आंसर हो जाएगी सौरभ गांगुली, ठीक है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आईसीसी के जो है सीईओ कौन है? तो इसकी सही आंसर हो जाएगी मनु साहनी, नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, बीसीसीआई के अंतरिम सीईओ कौन है? तो इसकी सही आंसर हो जाएगी हेमांग अमीन। ठीक है, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारतीय नौसेना अध्यक्ष कौन है? ठीक है, भारतीय नौसेना के अध्यक्ष कौन है? तो इसकी सही आंसर हो जाएगी एडमिरल करमवीर सिंह, ये चौबीसवें हैं, ध्यान रखिएगा क्रम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय वायुसेना अध्यक्ष कौन है? तो इसकी सही आंसर हो जाएगी राकेश सिंह भदौरिया, जो कि अपने छब्बीसवें क्रम के हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, भारतीय थल सेना अध्यक्ष कौन है? तो ये इसकी सही आंसर हो जाएगी जनरल मनोज मुकुंद नरवणे, जो कि अपने क्रम के या अट्ठाईसवें हैं। तो दोस्तों ये कुछ आज की महत्वपूर्ण जो है वह करंट अफेयर थी, जो कि आपको किसी ना किसी एग्जाम में जो है दो नंबर की क्वेश्चन यहाँ से पूछी ही जाएगी। तो दोस्तों अगर ये वीडियो आप लोग को पसंद आई होगी तो दोस्तों अपने इस फ्रेंड को जो है वह शेयर ज़रूर कीजिएगा और इस वीडियो को लाइक करके इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा, क्योंकि आपके लिए इसी तरह की जो है वह करंट अफेयर की क्लास दी जाती है। तब तक के लिए धन्यवाद, मिलते हैं फिर अगली वीडियो में।